तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है 2024 के लिए। परागण से आप क्या समझते हैं या परागण किसे कहते हैं, ऐसे करके क्वेश्चन आएगा, या आपको देखने के लिए मिलेगा प्रकार भी इसके पूछे जाते हैं कि जो परागण पॉलिनेशन है कितने प्रकार का होता है, तो वो भी देखेंगे। ये भी आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो पहले समझते हैं इसकी परिभाषा कि किसे कहते हैं। तो आपको ध्यान रखना है परागण, आप दोनों चीजें जान चुके हो। जो हमारा एंड्रोसियम था, ये एंड्रोसियम वाला भाग था जिसे हम कह रहे थे पुंकेसर, इकाई को पुंकेसर कहते हैं, स्टेमिन कहते हैं, स्टेमिन। और हमने सीख लिया था कि स्टेमिन ये कौन सा भाग होता है, तो आपको ध्यान रखना है ये मेल भाग है, ये भी देख लिया था, मेल पार्ट है, नर भाग है, नर भाग है। एक पुष्प के अंदर नर भाग मिलेगा आपको पुंकेसर। अब हमने देखा था इस पुंकेसर में आपको पता है यहाँ पर फिलामेंट देखा था, फिलामेंट जिसे वृंत कहते हैं हिंदी में। और ये हमने देखा था यहाँ पर एंथर मिल रहे थे, एंथर जिसे हम कह रहे थे पराग कोश। ये चीज हमने देखी थी, इनको कह दिया था पराग कोश। तो ये दो चीजें और बीच में आपको ध्यान ही है, यहाँ पर ये वाला भाग क्या है, संयोजी कनेक्टिव टिश्यू कहलाता है आपका संयोजी। तो इस वाले भाग को भी लिख देते हैं, हमने कहा ये संयोजी ऊतक है, ऊतक कनेक्टिव टिश्यू। तो ये तीन भाग आपको देखने के लिए मिलते थे, मेन दो भाग हैं। अब ये किसके भाग हैं तो आपको ध्यान रखना है, ये सारा हम मिला करके इसमें बहुत सारे होंगे तो हम इसको कहते थे पुमंग, एंड्रोसियम, एंड्रोसियम बोलते थे। तो ये आपको ध्यान रखना है कि एंड्रोसियम का हम पढ़ चुके हैं। फिर हमने देखा था इसी में ये वाला भाग इस प्रकार से एक संरचना देखी थी और ये संरचना हमने बताया था किसकी थी, तो आपको ध्यान रखना है ये वाली जो संरचना है वो स्त्री केसर। तो आपको ध्यान रखना है ये स्त्री केसर है, इकाई को स्त्री केसर कहते हैं, स्त्री केसर, जिसे पिस्टल या कार्पेल बोलते हैं। और ये कौन सा भाग होता है, तो आपको ध्यान रखना है फीमेल पार्ट होता है, जिसे हम कहते हैं मादा भाग, मादा भाग। तो किसी पुष्प के अंदर आपको ये दो भाग दोनों एक साथ मिल सकते हैं, तो उसे हमने नाम दिया था उभयलिंगी, और एक मिलेगा तो एक लिंगी। तो हमने दोनों के, अब आपको ये भी पता है ये वाला भाग क्या कहलाता था, स्टिग्मा, वर्तिकाग्र, इसको कहते थे वर्तिकाग्र। और ये वाला भाग जो आप देख रहे हो पैप जैसी संरचना, इसको कहते थे स्टाइल, जिसे वर्तिका बोलते थे, वर्तिका। और ये फूला हुआ भाग आप देख रहे हो लास्ट में नीचे, इसे बोलते थे ओवरीज, जिसे हम अंडाशय कहते हैं, अंडाशय। तो ये हमने देख लिए थे स्त्री केसर मतलब किसका भाग है ये, आप कहोगे ये है जयांग, जयांग का भाग है, ये है गाइनोसियम। और गाइनोसियम में कितने भाग होते हैं, तीन भाग होते हैं, आपको ध्यान रखना है। अब देखते हैं इनके बारे में कि परिभाषा इन दोनों पर ही डिपेंड है परिभाषा हमारी कैसे, तो इनको ही देखेंगे। यही आपके एक क्वेश्चन और भी बनता है अगर आपसे पूछ ले कि पुष्प में, कि पुष्प के अंदर कौन से आवश्यक चक्र होते हैं और कौन से सहायक चक्र होते हैं। तो चार चक्र थे, तो ये वाले आपको ध्यान रखना है। एक पुष्प के अंदर पुमंग और जयांग आवश्यक चक्र होते हैं। क्यों आवश्यक चक्र होते हैं, आप कहोगे ये जनन में भाग लेते हैं, डायरेक्ट ही जनन करेंगे, प्रत्यक्ष रूप से आपको जनन में भाग लेते हैं। जबकि सहायक चक्र कौन से होते हैं, तो आपको ध्यान रखना है बाह्य दल और दलपुंज। ये क्या है, सहायता करते हैं, इसलिए इनको क्या कह देते हैं, सहायक चक्र। अगर किसी पुष्प के अंदर हमने पुष्प के दोनों चक्रों को, नीचे वाले चक्रों को तोड़ दिया, तब भी पुष्प नया पौधा का निर्माण कर लेगा। क्यों? मेल और फीमेल दोनों हैं। अगर आप मेल और फीमेल इनको पुष्प से निकाल दोगे तो दूसरा पुष्प का निर्माण नहीं हो सकता, इसीलिए उनको क्या कहा गया है, आवश्यक चक्र इन दोनों को। और जो नीचे वाले दोनों चक्र हैं, बाह्य दलपुंज और दलपुंज को हम कहते हैं सहायक चक्र, क्योंकि उनको आप फेंक दो तब भी कोई फर्क नहीं। लेकिन उनका काम क्या होता है, तो ये भी ध्यान रखना, वो कीटों को आकर्षित करने के लिए कलरफुल होते हैं नीचे वाले भाग। तो आकर्षित करने के लिए क्यों? क्योंकि इनमें जो पॉलिनेशन का प्रोसेस होता है, परागण, वो करने में हेल्प करते हैं। तो हमने कहा कैसे परागण होता है। अब इसके अंदर आपने देखा पराकोश, इसके अंदर आपको इस टाइप से पॉलन ग्रेन मिलेंगे। पराकोश के अंदर आपको पॉलन ग्रेन, परागकण मिलते हैं। तो इसमें हमने परागकण दिखा दिए, इस प्रकार से आपको परागकण बहुत सारे मिलेंगे इसके अंदर। ये आपके हो गए परागकण। और हैं किसके अंदर, तो आपको ध्यान रखना है पराकोश के अंदर। पराकोश के अंदर आपको यही बात ध्यान रखना है कि पराकोश के अंदर हमेशा क्या मिलेंगे, पराकण मिलेंगे, पॉलन ग्रेन मिलेंगे। तो ये चीज आपको ध्यान रखना है। अब हमने कहा इस पराकोश के अंदर क्या मिल रहा है, आप कहोगे इस पराकोश के अंदर हमें ये मिल रहा है जिनका नाम है पराग कण। ध्यान रखना परागण और पराकण अलग हैं, इसे कहते हैं एंथर और इसे कहते हैं पॉलन ग्रेन। तो क्या मिल रहा है, पराकोश के अंदर पॉलन ग्रेन मिल रहा है। आपको ध्यान रखना है इसके अंदर क्या मिल रहा है, पराकण मिल रहा है। अब हमने कहा ये पराकण कब निकलेंगे, पराकोश से निकलेंगे पराकण। भाई पराकोश क्या है, ये वाली लेयर क्या है, पराकोश है, इसके अंदर है, और इस वाली लेयर से तो ही निकालेंगे इनको अगर निकालना होगा। तो हमने कहा पराकोश से हमने क्या निकाल लिए, ये पराकण निकाल लिए, ये इस प्रकार से पराकण। अब क्या करा, तो हमने कहा किसी भी पुष्प से कोई सा भी पुष्प ले सकते हैं और उसमें मेल भाग होगा। तो मेल के हमने कहा से, पराकोश से पराकण निकालकर, पराकोश से पराकणों को निकालकर कहां पहुंचा दिया, तो आप कहोगे इन पराकोश को कहां पहुंचा दिया, मादा के, मादा पुष्प है तो मादा के कहां पर भी ऊपर वाला भाग क्या है, वर्तिकाग्र। आप कहोगे मादा के स्त्री केसर के वर्तिका यहां पर पहुंचा।
अब यहां पर पहुंच जाएगा ये पॉलन ग्रेन तो क्या कहलाएगा, परागण कहलाएगा, पॉलिनेशन की क्रिया होगी। क्यों? तब ये जाकर इससे मिल जाएगा। और यहां पर हमने बताया था आपको क्या होते हैं, आपका इसके अंदर ओव्यूल लगा होगा, और ओव्यूल लगा होगा तो जैसे ही इसमें मिल जाएगा क्या हो जाएगा, निषेचन हो जाएगा, दोनों मिल जाएंगे मेल और फीमेल। और जैसे ही मिलेंगे तो आपको ध्यान रखना है ये बदल जाएगा किसमें, जो आपकी ओवरी है वो किसमें, फल में बदल जाएगी, और आपका जो ओव्यूल है ये, ये आपको ध्यान रखना है, हमने लिख दिया फल, फल में चेंज हो जाएगी और ये आपका बीज में चेंज हो जाता है। लेकिन ये आपको ध्यान रखना है कब होता है, जब ये मिलेंगे तो मेल फीमेल मिल रहे हैं तभी तो क्या कह दिया, फर्टिलाइजेशन। तो इसी को क्या कहते हैं, परागण कहते हैं। क्या कहते हैं, अब आप परिभाषा देखो कि परागकोश से परागकण निकलकर मादा पुष्प के वर्तिकाग्र पर पहुंचने की क्रिया को हम क्या कहेंगे, परागण कहेंगे। तो इसी को हमने जो दिखाया है वो इसी को आप लिख सकते हो। तो हमने कहा ये क्या है आपका परागकोश, तो आप कहोगे परागकोश से, परागकोश से, अब परागकोश के अंदर क्या है, परागण, तो परागकण, परागकोश से परागकण निकलकर, निकल कर मादा, मादा पुष्प होगा तो मादा पुष्प के वर्तिकाग्र पर पहुंचने की क्रिया को, पहुंचने की प्रक्रिया को, प्रक्रिया को परागण कहते हैं, परागण या पॉलिनेशन कहते हैं, पॉलिनेशन कहते हैं।
तो ये आपको ध्यान रखना है। इसमें जैसे डायग्राम में आपको दिख रहा है वैसे ही आपको दिखा देना है कि इसके अंदर क्या है, ये मेल भाग था और मेल भाग के अंदर परागकोश है, ये ऊपर वाला भाग, और परागकोश के अंदर निकल रहे हैं परागकण, और निकलने के बाद कहाँ पहुंच रहे हैं आप कहोगे मादा। मादा भाग के कहाँ पर आप कहोगे वर्तिकाग्र पर। पहुंचने की क्रिया को या प्रक्रिया को क्या कह देंगे, परागण कह देंगे। अब परागण कितने प्रकार के होते हैं तो आपको ध्यान रखना है, परागण, परागण पॉलिनेशन दो प्रकार के होते हैं, दो प्रकार से होता है, से होता है। अब दो प्रकार कौन-कौन से हैं ये आपको ध्यान रखना है कि दो प्रकार से कौन-कौन से प्रकार से। परागण के प्रकार हमने देखे थे, दो प्रकार के होते हैं। दो प्रकार में पहला प्रकार देखते हैं, इसमें पहले दोनों के नाम दे जान लेते हैं। एक को कहते हैं सेल्फ पॉलिनेशन। जो प्रकार हैं दो प्रकार के कौन-कौन से हैं, सेल्फ पॉलिनेशन स्वयं परागण, या स्वयं भी बोल देते हैं इसको, स्वयं परागण, ध्यान रखना दोनों ही वर्ड चलते हैं। दूसरा आपको ध्यान रखना है क्रॉस, क्रॉस पॉलिनेशन, और इसे कहते हैं पर परागण, पर परागण बोलते हैं। तो दो प्रकार के होते हैं। अब देखते हैं सेल्फ पॉलिनेशन किसे कहते हैं। पहले ये टाइप देख लेते हैं कि स्वयं परागण सेल्फ पॉलिनेशन किसे कहते हैं। तो हमने कहा दो पौधे हैं, यहां पर दोनों में दिखा देते हैं। एक ये पौधा है आपका और ये नीचे जड़ है इसकी, इस प्रकार से ये मिट्टी के अंदर है और यहाँ से पत्तियां निकली हैं कुछ, यहाँ से पत्तियां निकली हैं और यहाँ पर हमने एक पुष्प बना दिया इस साइड में ये, और ये आपका पुष्प है एक लगा हुआ छोटा सा ये। अब इस पुष्प में आपको भाग दिखा देना है कि कौन-कौन से भाग थे। तो हमने चार भाग देखे थे, चारों को यहाँ पर दिखा देते हैं। छोटा सा पुष्प है और ये, ठीक है। ऐसी हमने एक यहाँ पर पुष्प बना दिया इसकी टॉप पर, यहाँ पर इस टाइप से ये, और इसको भी हमने दिखा दिया। चार प्रकार के जो हमारे भाग थे उनको दिखा देते हैं यहाँ पर। ये जो चार प्रकार के हमारे भाग थे एक पुष्प के अंदर, और ये दिखा दिया। अब हमने एक पुष्प बना दिया, पहले एक में ही देख लेते हैं। अब क्रॉस जो पॉलिनेशन है उसको बाद में देखेंगे, पहले सेल्फ को देख लेते हैं। तो सेल्फ पॉलिनेशन में आपको ध्यान रखना है एक पौधा लिया है, आपको ध्यान रखना है एक पौधा है, दूसरे पौधे का उपयोग नहीं करना है। एक प्लांट है, एक पौधा है, तो एक पौधे का हम उपयोग करना है। अब आपको ध्यान रखना है इस पौधे में यहाँ पर क्या है, पुष्प लगा हुआ है, तो ये पुष्प वाला भाग है। अब हमने कहा इस पुष्प में ये क्या है, आपको ध्यान रखना है, ये आपके हैं पराग कोश, और इसके अंदर क्या मिलेंगे आपको ध्यान रखना है, इसके अंदर हमें मिलते हैं, आपको ध्यान रखना है इस परागकोश के अंदर पराग कण। ये पुष्प है इस पुष्प में, और ये कौन सा भाग होता है आपको ये भी ध्यान रखना है, नर भाग। और नर भाग से आपको ध्यान रखना है, नर भाग से क्या मेल गैमीट बनते हैं, मेल गैमीट का निर्माण होता है, नर युग्मक। तो हमने कहा ये नर भाग है, नर भाग को क्या कहते हैं आपको, मेल गैमीट का निर्माण करेगा। तो हमने कहा मेल गैमीट के रूप में क्या है, पराकोश के अंदर आपको पराकण मिल रहा है। अगर आपसे पूछे मेल जो है वो गैमीट में किसका निर्माण करते हैं, तो मेल गैमीट ये पराकण ही कहलाते हैं, पॉलन ग्रेन आपके, ये पॉलन ग्रेन, पॉलन ग्रेन।
ये कहलाते हैं। अब हमने कहा किसके अंदर है, आपको ध्यान रखना है, एक पौधा लिया है, एक पौधे के एक पुष्प, तो आपको ध्यान रखना है एक पुष्प के, उससे क्या है, पराकोश है, पराकोश के अंदर क्या है, परागकण। अब हमने यहाँ से निकाला, एक पौधे के पुष्प के पराकोश से परागकण निकाले, निकालने के बाद हमने क्या करा, इनको निकाल कर लो, ये आ गए आपके बहुत सारे पॉलन ग्रेन यहाँ पर। अब हमने ये कहाँ पहुंचा दिए, तो आपको ध्यान रखना है इनको हमने पहुंचा दिया यहाँ पर। क्या दूसरे पुष्प पर? तो आप कहोगे नहीं सर, इसी पुष्प से पराकोश से मेल वाले से निकाले थे और फीमेल वाले पार्ट पर पहुंचा दिए। या आप क्या कर सकते हो, इस पुष्प के पराकोश से परागकण निकाले और हमने क्या करा, इन पराकोश को उसी पौधे के दूसरे मादा के वर्तिकाग्र पर पहुंचा दिया, इन पराकोश को यहां पर पहुंचा दिया, ये हमने यहां पर पहुंचा दिया इनको, और इसको या हमने यहां पर पहुंचा दिया। तब इसे क्या कहते हैं, सेल्फ पॉलिनेशन कहते हैं, स्वयं परागण कहते हैं। अब इसकी परिभाषा कैसे आपको ध्यान रखना है, तो आपको ये चीज ध्यान रखना है, पहले वाले के लिए बता रहे हैं, ये वाले, तो इधर देख लेते हैं इसी को, या यहाँ पर आ जाएगा क्वेश्चन आपका, यहाँ पर इसकी बात कर रहा है। तो हमने कहा देखो क्या करेंगे, तो आप कहोगे एक पौधे के पौधे के पुष्प, उस पर पुष्प लगा हुआ है, तो एक पौधे के पुष्प के कौन सा भाग का उपयोग किया, नर भाग। एक पौधे के पुष्प के नर भाग, नर भाग, अब नर भाग कौन सा है, नर भाग के पराकोश, पराकोश से, अब नर भाग है यहां पर देखो, नर भाग ये है और ये क्या है, पराकोश, और पराकोश से किसका निर्माण हो रहा है जो मेल गैमीट के रूप में, परागकण, परागकण, पोलन ग्रेन, परागकण निकलकर, निकल कर, अब यहां से निकाल लिए, ये आ गए, निकल कर उसी पुष्प के उसी पौधे पर, या आप लिखोगे निकलकर उसी पौधे के उसी पुष्प पर, उसी पुष्प के, उसी पौधे के उसी पुष्प के, आपको ध्यान रखना है उसी पौधे के और उसी पुष्प के, मादा, हाँ इसी पौधे के, देखो यहां से निकाले हमने, निकलकर यहां नहीं आ गए, निकलने के बाद आपको ध्यान रखना है इसी पौधे के, इसी पौधे के और इसी पुष्प, दूसरा पुष्प यूज नहीं करा, इसी पौधे के और यहां से ले गए इसी पौधे के इसी पुष्प के, मादा भाग के, मादा भाग के। अब देखो मादा भाग कौन सा है, ये वाला मादा भाग के, और जिसे हम क्या कहते थे, वर्तिका, वर्तिकाग्र, वर्तिकाग्र पर, अथवा, अथवा आप लिखोगे क्या, आप कहोगे अथवा, या आप अब क्या कह दोगे, एक पुष्प के परागकोश से परागकण निकलकर उसी पौधे के अब ले ले गए, लेकिन अब क्या करते हैं, उसी पौधे के दूसरे पुष्प के मादा के वर्तिकाग्र पर, आप कहोगे अथवा उसी पौधे के, है वही चीज, उसी पौधे के दूसरे, दूसरे पुष्प के, पुष्प के मादा, मादा भाग के वर्तिकाग्र, वर्तिकाग्र पर पहुंचने की, आपको ध्यान रखना है पहुंचने की क्रिया को, पहुंचने इधर लिख देते हैं की क्रिया को, क्रिया को स्वयं परागण कहते हैं या क्रॉस सॉरी सेल्फ पॉलिनेशन कहते हैं, सेल्फ पॉलिनेशन कहते हैं।
तो ये आपको ध्यान रखना है कि किसे कहते हैं। हमने कहा इसमें आपको सिर्फ ये ध्यान रखना है एक पौधे का उपयोग करेंगे, और एक पौधे का उपयोग कैसे करेंगे आप अपने आप से भी लिख सकते हो इसको। एक पौधा लिया, उसमें हमने दो पुष्प दिखा दिए, तीन भी हो सकते हैं, चार भी। तो हमने कहा इस पौधे में मेल भाग होगा एक, तो ये मेल भाग है। हमने कहा इसके मेल भाग में कौन दो भाग होते हैं, एक एंथर और पराकोश। तो हमने एंथर के रूप में आपको पराकोश, तो पराकोश के अंदर क्या मिलेंगे आपको, पराकण। तो आप कहोगे एक पौधे के पुष्प के पराकोश से, पराकोश है ये, और पराकोश के अंदर क्या मिलते थे, पराकण। तो आप कहोगे पराकण निकलकर उसी पौधे के, यही पौधा है, दूसरा पौधा नहीं लिया, इसी पौधे के मादा, ये बीच वाला भाग क्या था, चौथा मादा, तो मादा के वर्तिकाग्र पर पहुँचने, या अथवा आप कहोगे इस पुष्प के पराकोश से पराकण निकल गए यहाँ तक, आप कहोगे इसी पौधे के, इसी पौधे के दूसरे, ये देखो दूसरा पुष्प, दूसरे पुष्प के मादा के भाग के वर्तिकाग्र पर पहुँचने की क्रिया को आप क्या कहते हैं, क्रॉस पॉलिनेशन, सेल्फ पॉलिनेशन कहते हैं। अब आपको यहाँ पर ध्यान रखना है क्रॉस पॉलिनेशन में एक पौधे का उपयोग नहीं करेंगे, उसमें दो पौधे का, और इसी प्रकार से इनके टाइप डिवाइड हो जाते हैं। इसको भी आप क्या कहते हो, जैसे हमने यह लिखा, यही दो प्रकार के डिवाइड हो जाता है आपका। क्या एक आपका यह है, देखो यहाँ पर जब नर भाग के पराकोश से पराकण निकलकर उसी पौधे के उसी पुष्प के मादा के वर्तिकाग्र पर पहुँचने की क्रिया आपको क्या कहलाएगी, आप कहोगे ये स्वयुग्मनज, स्वयुग्मनज या ऑटोगैमी कहलाती है। इसको कह देते हैं स्वयं युग्मनज, स्वय या स्व युग्मनज, युग्मनन, युग्मनन कहलाती है, ऑटोगैमी कहते हैं इसे। और ये क्या कहलाएगी आपको, सजात पुष्पी परागण। तो ये भी आपको ध्यान रखना है, ऑटोगैमी एक को कहते हैं, दूसरे को सजात पुष्पी परागण कहते हैं। इसी के प्रकार हो जाते हैं ये आपके, क्योंकि एक ही पौधे पर या तो उसी पर गिर जाए या दूसरे पौधे पर चले जाए, दोनों के ही प्रकार हो जाते हैं। तो ये था हमारा सेल्फ पॉलिनेशन। दूसरा आता है क्रॉस पॉलिनेशन। हमने सेल्फ पॉलिनेशन देख लिया था, अब देखेंगे क्रॉस पॉलिनेशन, दूसरा प्रकार। तो आपको ध्यान रखना है जिसे पर परागण बोलते हैं, कि पर परागण किसे कहते हैं। तो इसमें आपको ध्यान रखना है, दो पुष्पों का यूज करेंगे, दो पौधे लेंगे। एक पुष्प यहाँ पर बना देते हैं, ये आपका एक पुष्प है। ये अब आपको ध्यान रखना है, एक पौधे का उपयोग नहीं करेंगे, यहाँ पर दो पौधों का उपयोग करेंगे और दो पौधों से परागण की क्रिया स्टार्ट होगी। ये आपका एक पुष्प हो गया और ये मिट्टी में जड़ें हैं इसकी, ये पुष्प है, ये पत्तियाँ हैं इसकी। अब इस पुष्प में आपको ध्यान रखना है, एक फ्लावर हमने ऊपर देख लिया यहाँ पर, ये है, और दूसरा फ्लावर हम दूसरे पुष्प पर बना देते हैं। ये इस प्रकार से एक पुष्प हो गया। ऐसे ही हमने एक पुष्प यहाँ पर ले लिया, एक पौधा है ये, एक पौधा, एक पौधे का उपयोग करा। अब इधर दूसरा पौधा ले लेते हैं यहाँ पर, तो यहाँ पर दूसरे पौधे का उपयोग कर लिया हमने। ये ये आपका दूसरा प्लांट है, दूसरे पौधे का उपयोग। अब आपको ध्यान रखना है, इसमें भी एक पुष्प बना देते हैं और यहाँ पर एक फ्लावर लगा देते हैं छोटा सा।
ये आपका फ्लावर है और यहाँ पर भी इसके परागकोश निकाल देते हैं और ये तीसरा चक्र और ये पहला चक्र आपको ध्यान रखना है पुष्प में। यहाँ से एक लीव्स का फॉर्मेशन कर देते हैं, ये ये आपका लीव्स है और एक लीव्स और लगा देते हैं यहाँ पर। अब ये दो पौधे हो गए, इसको लिख देते हैं दूसरा दूसरा पौधा। ये पहला पौधा है, ये दूसरा पौधा है। इसमें आपको ध्यान देना है, एक पुष्प ये है यहाँ पर लगा हुआ इसको, और एक पुष्प यहाँ पर लगा हुआ, दो पुष्प हैं लेकिन अलग-अलग पौधे पर हैं। अब आपको यहाँ पर ये क्या है, यहाँ पर भी आपको क्या मिलेगा, मेल भाग मिलेगा। और मेल भाग के अंदर आपको ध्यान रखना है सबसे बाहरी परागकोश होगा, कोश एंथर है। अब एंथर के अंदर आपको क्या मिलेगा यहाँ पर भी, तो आपको ध्यान रखना है इसके अंदर आपको मिलेंगे पराग कण, पॉलन ग्रेन। ये आपको ध्यान रखना है, इसके अंदर मिलेंगे पॉलन ग्रेन, इसमें आपको मिलेंगे पॉलन ग्रेन। अब हमने कहा एक पुष्प के परागकोश से, एक पुष्प है उसमें क्या है, पुष्प है, एक पौधे के एक पुष्प से परागकोश से क्या निकलेंगे, परागकण निकलकर। हमने कहा ये निकलकर ये जा रहा है घूमते हुए निकलकर, निकलकर, और ये कहाँ जा रहा है तो आप देखोगे दूसरे पौधे पर, दूसरे पौधे के, और दूसरे पौधे के कहाँ जा रहा है आपको ध्यान है, ये भाग कौन सा भाग है, मादा, मादा भाग के, और मादा भाग के कौन से, तो आपको ध्यान रखना है वर्तिका, आपको ध्यान रखना है वर्तिका।
तो ये वर्तिकाग्र पर यहाँ पर ये पहुँच जाते हैं, यहाँ से निकले ये आपके पोलन ग्रेन और निकलते हुए कहाँ पहुँच गए आपको ध्यान रखना है, एक पुष्प के, ये एक पौधा है, इसमें पुष्प है, तो आप कहोगे एक पौधे के एक पुष्प से परागकोश से परागकण निकलकर दूसरे पौधे के पुष्प के मादा के वर्तिकाग्र पर पहुँचने की घटना को क्या कहेंगे, पर परागण कहेंगे। तो इसी को हम लिख देते हैं। देखो क्या है, एक पौधे के, आपको ध्यान देना है, एक पौधे के पुष्प के, एक पौधे के और पुष्प के, ये एक पौधा है, इसके पुष्प लगा हुआ है तो पुष्प के, परागकोश से परागकोश, परागकोश से जिसे हम कहते हैं एंथर, परागकोश से क्या निकलेंगे तो आपको ध्यान रखना है पराग कण, आपको ध्यान रखना है पराग कण, पोलन ग्रेन, पोलन ग्रेन। तो ये आ गए आपके परागकण, यहाँ से निकले परागकोश से एक पौधे के पुष्प के परागकोश से परागकण निकलकर, तो परागकण, परागकण निकलकर, निकल कर दूसरे पौधे के, अब ये क्या है, दूसरा पौधा है, तो आपको ध्यान रखना है दूसरे पौधे के, दूसरे पौधे के, अब ये दूसरा पौधा आ रहा है, देखो ये दूसरे का उपयोग कर लिया, दूसरे पौधे के मादा भाग, मादा भाग, मादा भाग के वर्तिकाग्र पर पहुँचने की घटना को, पहुँचने की घटना को, घटना को क्रॉस पॉलिनेशन कहते हैं, क्रॉस पॉलिनेशन या पर परागण कहते हैं, पर परागण कहते हैं। तो ये आपका था कि क्रॉस पॉलिनेशन किसे कहते हैं। अब इसमें कुछ विधियाँ होती हैं, आपको ध्यान रखना है। जो सेल्फ आपका पॉलिनेशन है उसमें जो स्वयं होता है, ये वाला तो आपको स्वयं होगा, माध्यम कोई भी साधन की आवश्यकता नहीं होगी। लेकिन इसको करने के लिए क्यों? क्योंकि माध्यम की कोई साधन की आवश्यकता होगी। अब आप देखोगे सेल्फ वाले में भी टाइप्स हैं, तो आपको अगर सेल्फ वाला है तो स्वयं होता है। कैसे? हमने कहा वहां पर आप देख रहे थे एक पुष्प था, उसी पौधे के या तो गिर जा रहा था तो अपने आप से हो जाया, पास में है। लेकिन यहाँ पर क्या है, एक पौधा यहाँ है, एक पौधा यहाँ पर है, दूर है, बहुत ज्यादा दूर है, मान लो और कहीं भी हो सकता है, तो इसके लिए कुछ ना कुछ साधन की आवश्यकता होती है। तो साधन के रूप में आपको ध्यान रखना है कि किस किस का प्रयोग कर सकते हैं, साधन के रूप में कैसे पॉलिनेशन होगा। तो आपको ध्यान रखना है जल के द्वारा, वायु द्वारा और जंतुओं द्वारा, जंतुओं के द्वारा, क्योंकि इसको करने के लिए किसी ना किसी साधन की आवश्यकता होती है। वो साधन क्या हो सकते हैं? जल हो सकता है, वायु हो सकती है और जंतु हो सकते हैं। कैसे? मान लो जल के द्वारा आपके पानी में बहता हुआ ये पॉलन ग्रेन है, पॉलन ग्रेन आया, पानी के साथ बहता हुआ चला गया किसी दूसरे पुष्प के पास, और गलती से वो किस पर, दूसरे पुष्प के मादा के वर्तिकाग्र पर पास पहुंच जाता है, तो क्या हो जाएगा? फर्टिलाइजेशन हो जाएगा, निषेचन की प्रक्रिया हो जाएगी। ऐसी वायु के द्वारा आपको ध्यान रखना है, वायु हवा विंड के द्वारा जब हवा चलती है तो ये पॉलन ग्रेन उड़ करके दूसरे स्थान पर पहुंच जाते हैं, तो तब भी क्या दूसरे पौधे या दूसरे मादा के वर्तिकाग्र पर पहुंच जाएंगे, तो क्या हो जाएगा? निषेचन की प्रक्रिया हो जाएगी और नए पौधे का जन्म हो जाएगा। ऐसी जंतुओं के द्वारा, जंतुओं के द्वारा कैसे? जंतुओं के साथ में ये पॉलन ग्रेन चले जाते हैं, जंतु अपने पैर में चिपका कर ले जाता है, तो उसके द्वारा भी पॉलन ग्रेन एक स्थान से दूसरे स्थान पर चले जाते हैं। तो आपको ध्यान रखना है इसमें साधन की आवश्यकता होती है, लेकिन इसमें जो सेल्फ पॉलिनेशन है कोई साधन की आवश्यकता नहीं होती है। क्यों? क्योंकि ये पास में होता है। पास में होने का मतलब क्या है, इस पुष्प से निकले इसी पर गिर गए, या इसी पौधे के दूसरे पुष्प के मादा के वर्तिकाग्र पर गिर गए, तो वहां पर साधन की आवश्यकता नहीं हो रही, पास में ही है दोनों चीजें, तो इसलिए साधन की आवश्यकता नहीं हो रही, अपने आप से पॉलिनेशन हो जाता है। लेकिन इसके लिए आपको ध्यान रखना है क्रॉस पॉलिनेशन में। अब इसमें से क्वेश्चन ये भी पूछ लेते हैं कि अंतर बताइए, सेल्फ पॉलिनेशन और क्रॉस पॉलिनेशन में अंतर क्या है, तो ये आपको अंतर भी बता देना है। पहले तो इसकी परिभाषा सेल्फ पॉलिनेशन की, पहला अंतर तो यही हो जाएगा, आप कहोगे एक पौधे के पुष्प के वर्तिकाग्र से, एक पौधे के पुष्प के परागकोश से परागकण निकलकर उसी पौधे के या उसी पौधे के दूसरे पुष्प के वर्तिकाग्र पर पहुंचने की क्रिया क्या कहलाएगी? सेल्फ। और क्रॉस में आप कहोगे एक पौधे के पुष्प के परागकोश से परागकण निकलकर दूसरे पौधे के मादा के भाग के वर्तिकाग्र पर पहुंचने की क्रिया क्या कहलाएगी? क्रॉस पॉली। आप कहोगे उसमें कोई भी साधन की आवश्यकता नहीं होती है, इसमें साधन की आवश्यकता होती है। कौन से साधन? तो आप कहोगे इसमें किसी ना किसी साधन जैसे जल, वायु, जंतु, उसमें ऐसा कुछ नहीं होता है। तो अंतर भी आप बता सकते हो। और इसके कोई भी टाइप नहीं होते हैं, ये विधियां होती हैं जल द्वारा, वायु द्वारा, जंतु द्वारा, जबकि उसको फिर से दो भागों में बांटा गया है। एक को कहते हैं सजात पुष्पी और दूसरे को कहते हैं स्वयुग्मन। फिर स्वयुग्मन जो ऑटोगैमी होते हैं उनको फिर से तीन भाग में बांटा गया है। आपका तीन भाग कौन कौन से हैं तो आपको ध्यान भी रखना है इसका। एक आपका है क्लेस्टेडो, क्लेस्टोडियो, ऐसी आपका बड कलिका है, कलिका वाला द्वारा, और आपका इसमें तीन प्रकार हैं इस सेल्फ वाले में आपको, तो इसमें भी ध्यान रखना है। तो ये अंतर में आप लिख सकते हो इनके कि विधियां प्रकार, इसकी ये विधियां लिख सकते हो कि कैसे जल के द्वारा कि कैसे होता है। तो ये था आपका क्रॉस पॉलिनेशन। बहुत सरल है, आपको पौधों को ध्यान में रखना है और पौधों को आप ध्यान में रखोगे तो आसानी से कंप्लीट हो जाएगा। तो ये क्वेश्चन भी आपको बहुत इंपॉर्टेंट है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है आपके लिए, जो एग्जाम 2024 में यूपी बोर्ड के लिए, तो ध्यान में रखकर इसको कंप्लीट करना है आपको, क्योंकि इसमें से एक क्वेश्चन नहीं दो क्वेश्चन बनते हैं। एक तो आपको खाली परिभाषा के तौर पर आ जाता है, दूसरा इसमें प्रकार भी है। तो प्रकार में से कभी ना कभी एक प्रकार आवश्यक पूछ लेता है, जैसे मान लो क्रॉस वाला पूछ लिया या सेल्फ पूछ लिया, तो दोनों को ही आपको तैयार करना है। तो ये क्वेश्चन हमारा कंप्लीट होता है।